शादी हो, पार्टी हो या फिर कोई और ओकेशन, बिना raita का सब फीका लगता है। तो इस एपिसोड में आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मूली के रायते, जिसे आप बहुत ही आसानी तरीके से बना सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत है। Video अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे एक लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe. तो हम यहाँ पर एक मूली लेंगे और इसका छिलका उतार कर इसे अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे। तो हमने इसका छिलका उतार लिया है, अब हम इसे धो लिए हैं। अब हम इसे कद्दूकस से कद्दूकस कर लेंगे। फिर हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कप फेंटा हुआ दही। एक मूली के लिए एक कप फेंटा हुआ दही परफेक्ट रहेगा, ना वो कम लगेगा और ना ही वो ज़्यादा। इसे हम मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे पतला पतला कटा हुआ हरी मिर्च। आप हरी मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा डाल सकते हैं। फिर हम यहाँ पर एक इंग्रेडिएंट्स ऐड कर रहे हैं, वो है बादाम। और ये बादाम फूला हुआ है, इसे भी हम हल्का महीन महीन कट कर कर इसमें ऐड कर देंगे। इसका क्रंचनेस हमारे रायते में बहुत अच्छा लगेगा। फिर हम यहाँ पर ऐड कर देंगे धनिया के पत्ते और कलौंजी। साथ में हम ऐड कर देंगे ब्लैक सॉल्ट और हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए तैयार हो गया झटपट मूली का रायता। अब हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और इसकी थोड़ी सी कलाकारी भी कर लेते हैं। तो हम इसे कलाकारी करेंगे हरी मिर्च के साथ, थोड़े से कटे हुए बादाम के साथ और एक धनिया के पत्ते के साथ। और ऊपर से छिड़क देंगे हम इसमें थोड़े से कलौंजी। वाइट पे ब्लैक बहुत खूबसूरत लगेगा। देखिए लग रहा है ना बहुत ही खूबसूरत, और कम इंग्रेडिएंट्स में भी तैयार हो गया। तो आप बनाइएगा ज़रूर। Video अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स में, फैमिली में और रिलेटिव में। तो फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ। तब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए, आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, take care and नमस्कार।